Hello student, this is Akash Sharma और आज हमारा जो चैप्टर है वो है त्रिकोणमिति का परिचय। ठीक है, इससे पहले हम त्रिभुज के बारे में अच्छे से पढ़ चुके हैं और निर्देशांक के बारे में अच्छे से पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ते हैं त्रिकोणमिति के बारे में, जिसे हम Trigonometry भी बोलते हैं। अब त्रिकोणमिति अनुपात के बारे में हम पढ़ते हैं अच्छे से इस चैप्टर में। आइए नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ते हैं। ठीक है, अब देखिए फर्स्ट हमें क्या दिया हुआ है। मान लीजिए एक स्कूल के पास के छात्र कुतुब मीनार देखने गए हैं। क्या देखने गए हैं? कुतुब मीनार। ये आपको दिख रही होगी, यहाँ पर कुतुब मीनार बनी हुई है। अब यदि कोई छात्र मीनार के शिखर को देख रहा है तो एक समकोण त्रिभुज बनाने की कल्पना की जा सकती है। देखिए अगर यहाँ पर छात्र खड़ा है और वो यहाँ से देख रहा है, ठीक है, यहाँ से भी देख रहा है या उसके पास से भी देख रहा है, तो हमारा एक समकोण बनेगा। क्योंकि जब ऊपर देखते हैं तो हम बहुत ऊंचाई तक देखने के लिए हमें समकोण की स्थिति बनानी पड़ती है ताकि हम अच्छे से देख पाएँ प्रॉपरली। ठीक है, यहाँ आपको दिख रहा होगा है एक छात्र खड़ा है। ठीक है, जैसा कि आकृति 8.1 में दिखाया गया है। ठीक है, और क्या वास्तव में मा, मापे बिना ही छात्र मीनार की ऊंचाई ज्ञात कर सकता है? बताइए आप इस क्वेश्चन को कैसे पता करेंगे? तो त्रिकोणमिति में इस क्वेश्चन के सारे आंसर हैं कि त्रिकोणमिति से हम कैसे उसकी मीनार की ऊंचाई को ज्ञात कर सकते हैं या अनुमान लगा सकते हैं। आइए देखिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर बताई गई सभी स्थितियों में दूरियां अथवा ऊंचाई कुछ गणितज्ञ तकनीकों को त्रिकोणमिति नामक गणित की एक शाखा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, जो दूरियां हैं या ऊंचाइयां हैं किसके अंदर आती हैं? Trigonometry के अंदर आती हैं। लागू करके ज्ञात किया जा सकता है। ठीक है, उस पर हम कुछ रूल फॉलो करेंगे त्रिकोणमिति Trigonometry के, ताकि इसे हम दूरी को और ऊंचाइयों को निकाल सकें आसानी से। अब आता है अंग्रेजी शब्द Trigonometry. मैंने आपको बताया कि व्युत्पत्ति ग्रीक में ट्री, ठीक है, ट्री जिसका अर्थ क्या है तीन, और गॉन जिसका अर्थ है भुजा, और मेट्रॉन जिसका अर्थ है माप। क्या समझ में आया? ट्री मतलब हमारी हो गई तीन, गॉन माने जिसका अर्थ है भुजा, और मेट्रॉन जिसका अर्थ क्या है माप से हुआ है। ठीक है, Trigonometry एक ग्रीक शब्द है। कौन सा शब्द है? ग्रीक शब्द है। इसका मीनिंग आपको अच्छे से समझ में आ गया। अब वस्तुतः त्रिकोणमिति में एक त्रिभुज की भुजाओं और कोणों के बीच के संबंधों को अध्ययन किया जाता है। ठीक है, उसके त्रिभुज की भुजाओं और उनके कोणों के बीच, ठीक है, भुजा और कोण। ठीक है, अब जैसे ये हमारा एक त्रिभुज है, ठीक है, ये ये तो हमारी इसकी भुजा हो गई। अभी कोण कौन सा बन रहा है इस पे 90 डिग्री। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, उन चीजों का अध्ययन कौन करता है? त्रिकोणमिति। अब यहाँ पे हमें दिया है थ्री, थ्री के मान लेते हैं। तो हम इन दोनों का अध्ययन करेंगे, इन दोनों को कैसे निकालेंगे, एक कोण और एक भुजा को, ठीक है। अब प्राचीन काल में त्रिकोणमिति पर किए गए कार्य का उल्लेख मिस्र और बेबीलोन से मिलता है। कहाँ के लोगों से ने इस चीज का इन्वेंशन किया था, जो खोज की थी वो मिस्र और बेबीलोन के लोगों ने, ठीक है। प्राचीन काल में खगोलविद त्रिकोणमिति का प्रयोग पृथ्वी के तारों और ग्रहों की दूरियां मापने में करते थे। अब एग्जैक्ट तो हम नहीं निकाल सकते, बट उसका अनुमान वो अच्छे से त्रिकोणमिति से लगा सकते थे। आज भी इंजीनियरिंग और भौतिक विज्ञान में प्रयुक्त अधिकांश प्रौद्योगिकी उन्नत विधियां त्रिकोणमिति श्रृंखलाओं पर आधारित हैं, ताकि, ठीक है, भौतिक विज्ञान, ठीक है, आपकी फिजिक्स में, इंजीनियरिंग में भी त्रिकोणमिति Trigonometry का यूज होता है। और जब आप Science लेते हैं तो भी आप Trigonometry को अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक है। अब आगे आइए, इस अध्याय में हम एक समकोण त्रिभुज की भुजाओं के कुछ अनुपातों का उनके न्यून कोणों के सापेक्ष अध्ययन करेंगे, ताकि हम अच्छे से समझ सकें कि त्रिकोणमिति है क्या, त्रिकोणमितीय अनुपात किसे बोलते हैं, जिन्हें कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात कहते हैं। उनके न्यून कोणों के सापेक्ष हम रखेंगे तो उनके अनुपात को हम ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ हम अपनी चर्चा केवल न्यून कोणों तक ही सीमित रखेंगे, ठीक है, कि न्यून कोण कौन से होते हैं, ठीक है। न्यून कोण होंगे हमारे जो छोटे कोण होंगे, यद्यपि इन अनुपातों का विस्तार दूसरे कोणों के लिए किया जा सकता है। यहाँ हम 0 डिग्री और 90 डिग्री की माप वाले कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों की परिभाषित करेंगे, ठीक है। हमारा न्यून कोण कैसा होता है, 90 डिग्री से बड़ा, ठीक है, 0 से तो क्या होगा, 90 डिग्री से छोटा होगा, ठीक है, और ये हमारा इससे बड़ा होगा, ठीक है, ये तो हमारा बड़ा होगा, ये हमारा बड़ा होगा और इससे हमारा छोटा होगा, ठीक है, तो हमारा क्या होगा, न्यून कोण कहलाएगा वो हमारा। अब आगे देखिए, त्रिकोण अनुपातों को परिभाषित करेंगे। हम कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात परिकल्पित करेंगे और इन अनुपातों से संबंधित कुछ, कुछ सर्वसमिकाएं, ठीक है, जिन्हें त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं कहा जाता है, स्थापित करेंगे। तो हम इससे क्या बनाएंगे, सर्वसमिकाएं बनाएंगे, ठीक है, आइडेंटिटीज बनाएंगे, ताकि हम अच्छे से त्रिकोणमिति को समझ पाएं, दूरियों को समझ पाएं, उनके अनुपातों को समझ पाएं। तो इस चैप्टर में हम सिर्फ न्यून कोण के बारे में पढ़ेंगे। अब आगे देखिए, समकोण त्रिभुज एबीसी देखिए, हमें दी हुई है 8.4 के कोण ए के त्रिकोणमितीय अनुपात निम्न प्रकार से परिभाषित किए जा सकते हैं। अब एबीसी आपको दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ भी एबीसी दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ कोण ए की सम्मुख भुजा दी हुई है, कोण सी की संलग्न भुजा दी हुई है आपको, और कोण ए की संलग्न भुजा और कोण सी की सम्मुख भुजा, ये भी कर्ण आपको दिया है, यह भी आपका कर्ण दिया हुआ है, ठीक है। अब साइन, कोण ए का साइन निकालेंगे, ठीक है, तो कोण ए की भुजा अपॉन कर्ण हमारा ये फॉर्मूला होता है, तो B C upon A C. अब देखिए बी सी कहाँ पर है, ठीक है, बी सी आपको क्या दी हुई है, कोण ए की सम्मुख भुजा और कर्ण दिया हुआ है, तो कर्ण इसके अपॉन में रख लिया। अब साइन, कौन साइन का हमारा क्या साइन हो गया, कोण ए की भुजा अपॉन कर्ण, ठीक है, तो कोण ए की भुजा हमारी हो गई ए बी, ठीक है, क्या हो गई ए बी, और कोण ए सी आ गया हमारा, ठीक है, तो कोण ए की संलग्न भुजा ये हमने यहाँ से रख दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट आइए, अब हम सेकंड वाले में क्या रखेंगे, अब इसके बारे में हम करेंगे बात। देखिए अब कोण ए हमारा जो एंगल ए है, ठीक है, तेज एंगल हमारा निकालना है उसका, तो कोण ए की सम्मुख भुजा अपॉन कोण ए की संलग्न भुजा, तो B C upon A B आ गया, ठीक है। अब देखिए ए बी आ गया और यहाँ पर बी सी आ गया, तो दोनों के मान हमने यहाँ रख दिए, ठीक है। अब कोण ए का कॉन्सिक्वेंट क्या हो गया हमारा कॉस, इसे हम कॉस बोल सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में, वन अपॉन कोण ए का साइन, ठीक है। तो क्या आ गया, कर्ण अपॉन कोण ए की सम्मुख भुजा, तो A C upon B C. A C हमें क्या दिया हुआ है, देखिए ये दिया हुआ है हमें लंब, और बी सी क्या दिया हुआ है हमें, देखिए यहाँ से बी और सी, ठीक है। ए सी हमें दिया हुआ है यहाँ से कर्ण, क्या दिया हुआ है यहाँ पर हम लिख लेते हैं कर्ण दिया हुआ है, ठीक है। और बी सी हमें क्या दिया हुआ है अपॉन में लंब, तो कर्ण अपॉन लंब हो गया, तो दोनों का मान रख लिया। इसी प्रकार हमें सेक का मान क्या दिया है, वन अपॉन कोण ए का कॉस is equal to, तो कर्ण अपॉन कोण ए की सम्मुख भुजा, तो ए सी अपॉन ए बी, और ए सी क्या दिया हुआ है कर्ण, और ए बी क्या दिया हुआ है आपको आधार, तो ये हमने यहाँ पर रख लिया, ठीक है। अब हमें कॉस टेन का मान निकालना है, ठीक है, कॉस निकालना है वन अपॉन कोण ए का टेन, तो कोण ए की संलग्न भुजा अपॉन कोण ए की सम्मुख भुजा, तो A B upon B C हमने यहाँ से रख लिया। अब नेक्स्ट देखिए, ऊपर परिभाषित किए गए अनुपातों को सापेक्ष रूप में sine A, cos A, tan A और कॉसेक ए, सेक ए और कॉट ए में लिखा जाता है, ठीक है। तो हमने सब चीजें पढ़ी हैं, sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट, ये हमने सारे त्रिकोणमिति में पढ़े हुए हैं। तो ध्यान दीजिए कि अनुपात कॉस ए, सेक ए और कॉट ए अनुपातों साइन ए, कॉस, टेन, ठीक है। तो साइन, कॉस, टेन तो हमने पहले पढ़ते हैं कि, कि व्युत्क्रम होते हैं, क्या होते हैं, इसके उल्टे होते हैं। व्युत्क्रम का क्या मतलब है, इसके उल्टे होंगे। और आप यहाँ पर भी देख सकते हैं tan A is equal to B C upon A B is equal to B C upon A B और A B upon B C, तो ये हमारा ए साइन ए और कॉस ए का मान हो जाता है। तो ये क्या हो गया, इसका उल्टा हो गया। देखिए जब यहाँ पे हमने रखे तो हमारा कॉस ए क्या हो गया, इसका उल्टा हो गया। जहां साइन के नीचे हमने क्या रखा है, कॉस को रखा है, ठीक है। अब देखिए तो cot A upon cos A upon sine A, ठीक है, तो हमारा ये उल्टा हो गया। अतः एक समकोण त्रिभुज के लिए न्यून कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात त्रिभुज के कोण और उसकी भुजाओं की लंबाई के संबंध को व्यक्त करते हैं और ये इसके व्युत्क्रम होते हैं। अब आगे देखिए, उदाहरण एक हम हम देखते हैं, यहाँ पे देखिए, यदि आया, यदि टेन ए हमें दिया हुआ है क्या चार बटे तीन, तो कोण ए के अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या दिया हुआ है, ए बी और सी दिया हुआ है, ठीक है, और ए बी क्या दिया है थ्री के और बी सी क्या दिया है फोर के, तो लंब हमें दिया है फोर के और हमें आधार क्या दिया है थ्री के, ठीक है। और हमने क्या देखा है, आइए सबसे पहले हम एक समकोण ए बी सी खींचते हैं, तो हमने खींच दिया। अब हम जानते हैं कि टेन ए क्या होता है, B C upon A B, तो बी सी क्या हो गया हमारा लंब अपॉन क्या हो गया हमारा ए बी, ए बी क्या है आधार, ठीक है। तो हमें दोनों की वैल्यू दी हुई है चार और तीन, हम इसके अपॉन में रख लिया, ठीक है, इतना समझ में आया, ठीक है, आपको इतना समझ में आया। अब देखिए यदि बी सी हमारा फोर के, ठीक है, तब ए बी हमारा थ्री के और हमारा के जहाँ धन संख्या है, धन मतलब पॉजिटिव संख्या है। अब पाइथागोरस प्रमेय हम इसमें लागू करते हैं तो A C square, B C square, A B square और बी सी स्क्वायर हो गया, तो ये क्या हो गया हमारा कर्ण का स्क्वायर, ठीक है, ये लंब का स्क्वायर आधार का स्क्वायर, तो फोर के स्क्वायर और थ्री के हमें दिया हुआ है तो ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर हो गया, तो ए सी हमारा फाइव के आ गया। अब इनकी परिभाषाओं की सहायता से त्रिकोणमितीय अनुपात लिख सकते हैं हम आराम से। तो साइन ए के मान क्या होता है B C upon A B, ठीक है, तो फोर के और फाइव के आ गया, तो फाइव अपॉन के से के के मान गया। अब कॉस ए क्या होता है A B upon A C, ठीक है, देखिए ए बी आपको क्या दिया हुआ है और ए सी, ठीक है, तो क्या हो गया आधार बटे कर्ण, ठीक है। अब देखिए यहाँ से कॉस ए क्या हो गया वन अपॉन टेन ए, तो थ्री अपॉन फोर आ गया, और कॉसेक क्या, कॉसेक ए क्या हो गया वन अपॉन साइन ए, तो हमने इसको मान को उल्टा कर दिया, बात तो एक ही है, साइन ए की वैल्यू हमें दी थी चार बटे पाँच, और जब एक बटे चार एक एक वन अपॉन साइन ए आया हमारा यहाँ पर सपोज, तो हमने क्या कर दिया पाँच बटे चार, इसकी वैल्यू को पलट दिया, व्युत्क्रम कर दिया, सेक ए में कॉस ए अपॉन ए, तो हमने इसकी वैल्यू भी यहाँ से पलट दी, देखिए, ठीक है, तो आया समझ में आपको, ये इसके अनुपात हमने ज्ञात कर लिया। अब नेक्स्ट देखिए, यदि कोण बी और कोण क्यू ऐसे न्यून कोण हो जिनके sine B is equal to sine Q, तो सिद्ध कीजिए कोण बी इज इक्वल टू कोण क्यू है, तो साइन तो इनके बराबर है बट इनके कोण बराबर भी हमें देखना है, सिद्ध करना है। तो आइए हम दो समकोण त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर लें, जहां साइन बी और साइन क्यू देख लिया है हमने, तो ए बी सी, ठीक है, हमने लिए हुए हैं, पी क्यू आर हमने लिए हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए साइन बी हमारा क्या होता है A C upon A B, और साइन क्यू होता है पी आर अपॉन ए, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया साइन की वैल्यू। तो साइन का वैल्यू क्या हो जाता है हमारा ए सी, ठीक है, ए सी क्या है हमारा लंब अपॉन ए बी क्या हो गया हमारा कर्ण, लंब अपॉन कर्ण हमारा हो जाता है। यही वैल्यू हमने यहाँ रख दी, तो हम दोनों को बराबर रख सकते हैं, तो दोनों क्या है साइन है, ठीक है, तो A C upon P Q R आ गया हमारा, इसके नीचे आ गया, और ए बी हमारा इसके क्रॉस मल्टीप्लाई में चला गया यहाँ पर, इज इक्वल टू के का मान। अब ये हमारा समीकरण नंबर एक हो गया। अब नेक्स्ट देखिए, अब पाइथागोरस प्रमेय लागू करने पर हमने क्या देखा, B C is equal to under root A B square और ए सी स्क्वायर हमने इसका मान निकाल लिया, और क्यू आर हमने निकाला तो भी हमारा ये अंडर रूट में आ गया क्योंकि हमारा क्या है, आधार का मान है, ठीक है। अब ए बी सी और ए सी हमने क्या रखा, ये हमारा मान दिया हुआ है, ठीक है, प्रॉपरली इज इक्वल टू हमने इनके मान रख दिए इसमें, ठीक है। मान हमें दिए हुए हैं K square P square minus K square P R का स्क्वायर अपॉन अंडर रूट, यहाँ से इसका मान रखा हुआ ही है, ठीक है, इज इक्वल टू के हमने बाहर निकाल लिया तो इज इक्वल टू के समीकरण नंबर दो हो गया। अब समीकरण नंबर एक और दो से हम क्या प्राप्त करते हैं, ए सी और पी आर हमें दिया हुआ है, ए बी और पी क्यू हमने लिख लिया था पहले। अब हमारा बी सी और क्यू आर भी किसके इक्वल हो गया, के के इक्वल हो गया, तो तीनों आपके इक्वल हो गए। और जब आपके तीनों ए सी बी और पी आर बी जब तीनों क्या है आपके बराबर हैं, बराबर हैं और क्या है समांतर हैं दोनों एक दूसरे के, ठीक है, और दोनों एक दूसरे के समरूप हैं, क्या है समरूप हैं, समरूप हमने पढ़ा है त्रिभुज वाले में, तो हमारा B is equal to A Q के होगा, कोण बी हमारा किसके इक्वल होगा, कोण क्यू के, ठीक है, इतना सिद्ध हुआ। अब आगे आइए, अब देखिए यदि A B C A C B लीजिए जिसका कोण सी क्या है, समकोण है, ठीक है, सी हमें दिया हुआ है 90 डिग्री, और जिसमें ए बी दिया है 29, ठीक है, आपको दिया हुआ है, और बी सी आपको 21 यहाँ पर दिया हुआ है देखिए, और ए बी सी हमें क्या दिया हुआ है थीटा, देखिए आकृति में यहाँ पे ये थीटा कोण दिया हुआ है, ठीक है, इसका मान हमें नहीं पता अभी, ठीक है। अब देखिए cos A square theta plus sine square theta और सेकंड वाले में cos square theta minus sine square theta, तो हमारा त्रिभुज ए सी बी में हम क्या प्राप्त होता है, ए सी हम निकालेंगे, तो ए सी हमें निकालना है यहाँ से, ठीक है। तो लंब का स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर माइनस हमारा ऊंचाई आधार का स्क्वायर हमने निकाल लिया, दोनों के मान हमें दिए हुए हैं उनतीस और यहाँ पर ट्वेंटी वन, देखिए यहाँ से हमने दोनों के मान यहाँ रख दिए, तो हमारा सॉल्व करके क्या आया चार सौ अंडर रूट, तो हमारा बीस इकाई यहाँ पर आंसर आ गया। अब साइन थीटा हमें निकालना है, ठीक है, तो A C upon A B होता है हमारा इसका मान, तो ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी नाइन रख दिया, क्योंकि बीस इसकी वैल्यू निकल कर आ गई किसकी, ए सी की हमारी यहाँ से, ठीक है, और ए बी हमें दिया हुआ है, ए से लेकर बी तक हमें दिया हुआ है क्या ट्वेंटी नाइन, तो हमने अब हमारा कॉस जीरो कॉस थीटा की B C upon A B तो twenty nine upon twenty one लिख लिया, ठीक है। अब देखिए इस कॉस का square theta plus sine square theta, तो दोनों का मान हमने स्क्वायर में रख दिया। अब दोनों को सॉल्व किया तो हमारा यहाँ गया चार सौ प्लस चार सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस is equal to one, ठीक है। अब हमारा आ गया second question cos square theta minus sine square theta, तो आ गया twenty one upon twenty nine minus twenty upon twenty nine, वही मान हमने रख दिया, तो हमने सॉल्व किया तो आ गया forty one upon four eight forty one, तो क्या आ गया इकतालीस बटे चार सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस। अब देखिए अब दिया हुआ है हमें ओ पी क्यू में जिसका पी समकोण है, पी क्या है, कोण समकोण है, हमें दिया हुआ है, देखिए एक त्रिभुज दिया हुआ है यहाँ पे आपको दिख गया होगा। O P seven centimetre, Q E minus P Q, O Q minus P Q is equal to one centimetre आपको दिया हुआ है और हमें साइन क्यू और कॉस क्यू के मान ज्ञात करने हैं। ठीक है, तो ओ पी क्यू से हम ज्ञात करते हैं, पहले हम ओ क्यू स्क्वायर का मान निकाल लेते हैं, मतलब कर्ण का स्क्वायर निकाल लेते हैं। तो ओ क्यू का हमें मान दिया हुआ है, ठीक है, ये one plus P Q square हो गया है यहाँ पे। अब पी क्यू ये हमने इसका मान यहाँ से रख लिया, क्या रख लिया, यहाँ से इसका मान रख लिया। अब देखिए one plus P square plus two P हमने फॉर्मूला लगा लिया, वन ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यहाँ पर खोल लिया, A square plus B square, तो यहाँ से हमने लिया तो वन प्लस ए बी और यह क्या आ गया हमारा सेवन स्क्वायर, ये हमें इसका मान दिया हुआ था यहाँ पे देखिए, ठीक है, क्या दिया हुआ था वन सेंटीमीटर और इसका मान हमें दिया था पी क्यू का, तो पी क्यू का मान हमने यहाँ रख लिया। अब देखिए P Q is equal to twenty four centimetre, ठीक है, यहाँ से हमारा निकल के आया। अब ओ क्यू आया हमारा वन प्लस ट्वेंटी पी क्यू, तो पी क्यू आ गया हमारा, हमारा ओ क्यू क्या निकल के आया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, तो पी क्यू की वैल्यू क्या थी चौबीस, हमने यहाँ पुट कर दी। और साइन क्यू आता है सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव और साइन क्यू आ गया हमारा चौबीस बटे पच्चीस, तो दोनों के मान हमारे यहाँ से निकल गए। अब नेक्स्ट देखिए, ठीक है, तो आज हमने क्या सीखा कि हमने सीखा कि त्रिकोणमिति के अनुपातों में न्यून कोण वाले हम कैसे समकोणों को निकाल सकते हैं, जो हमारे न्यून कोण वाले त्रिभुज बने हुए हैं उनका अध्ययन हम कैसे कर सकते हैं। ठीक है, न्यून कोण हमारे कौन से हो गए, ठीक है, जो हमारे 90 डिग्री से कम होंगे, ठीक है, और जीरो से हमारे क्या होंगे, हमेशा ज़्यादा होंगे। जीरो डिग्री से क्या होंगे, ज़्यादा वाले, और 90 डिग्री से कम वाले, उनका अध्ययन हमने किया है। यहाँ पर हम इन्हें ए बी सी मान सकते हैं और इनको हमने साइन थीटा कॉस थीटा ठीक से अच्छे से निकाला है। ठीक है, आगे का हम नेक्स्ट क्लास में इसके कुछ एग्जाम्पल्स को समझेंगे। आज के लिए थैंक यू।